महराश की मुंबई में एक हत्या का संसनी खेज मामला सामने आया है मुंबई के वसई इलाके में मंगलवार सुभा करीब आठ वजे एक युफ्ती घर से जॉब पर निकली थी और इसी दोरान सडक पर पैदल जा रहे एक सरफिरे आशिक ने उस पर हमला कर दिया युफ्ती हमले में घायल हो गई और जमीन पर गिर पड़ी इसके बाद वो दोबारा उठ नहीं पाई आरोपी ने दरजुनों बार लड़की के सिर्फ पर लोहे के पाने से हमला किया इसका CCTV फुटेज सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है युफ्ती की चीक पकार सुनकर एक दो लोग आगे बढ़े और आरोपी को पकड़ने की कोशिश की लेकिन आरोपी के हाथ में लोहे के पाने को देख कर लोग हिम्मत नहीं जुटा सके वहीं इस घटना का एक और वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें आरोपी महीला का चहरा पकड़ते हुए दिखाईते रहा है और उससे बात करने लगता है जब ये मामला पुलिस के पास पहुचा तो जौश में पुलिस ने बताया कि जो महीला है उसके रिष्टा खत्म करने के बाद से ये आरोपी परेशान था पुलिस के मताबिक आरोपी और युफ्ती का पहले से ही अफेर था लेकिन दोनों में किसी बात को लेकर मनमुटाव हो गया और युफ्ती ने ब्रेक अप कर लिया था इसके बाद यूफती का दूसरे यूवक से अफैर चल रहा था और यही बाद उस आरोपी को नागवार गुजरी जिसके बाद उसने बीच सुड़क पर दिन दहाडे इस यूफती की हत्या कर दी आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और घटना की जाज की जा रही है